साथियों दस साल पहले तक देश आतंगवाद की आग में जल रहा था और कॉंग्रेस पतां था पडोसी देश आतंगवादी एक्सपोर्ट कर रहा है और उनका यही बिजनेस है आतंगवाद एक्सपोर्ट करना और जब आतंगवादी आते थे बहुत बड़ी गटना करते थे मुंबे में 26 ग्यारा कर दी गया हिंदुस्तान के अलग अलग कौने में मम दमाके होते रहते थे लोग मर रहे थे कश्मीर में आये दिन हमारे वीर जवान शहीद होते रहते थे और उस समय की कमजोर सरकार क्या करती थी डोजियर बेचती थी जानकार यहां उनकी फोटू यह सब बेचते थे यह आपके आँसे आये थे उन्होंने किया और कॉंग्रेस पाकिस्तान से कहती थी कि बताओ भाई साब हम पर मम क्यों फोड़ते हो वो भी एक जमाना था डोजियर बेचते थे आज का भारत आतन के आकाओं को डोजियर नहीं डोज देता है और घर में गुजगर के मारता है